प्यारे बच्चों, हम लोगों ने प्रश्न नंबर एक से सात तक पहले कर लिए थे। ल्हासा की ओर जो पाठ है उसके बारे में बात कर रही हूँ मैं। प्रश्न नंबर आठ, सुमति के यजमान और अन्य परिचित लोग लगभग हर गांव में मिले। इस आधार पर आप सुमति के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का चित्रण कर सकते हैं? तो प्रश्न नंबर आठ का जवाब, सुमति के परिचय व सम्मान का दायरा बहुत बड़ा था। तिब्बत के तिंगरी प्रदेश के अधिकांश गांवों में उनकी जान पहचान थी। वह वहाँ धर्मगुरु के रूप में पूजनीय थे। वह सबको बोध गया का गंडा देते थे। सुमति स्वभाव से सरल, मिलनसार, स्नेही व मृदु प्रतीत होते थे। कभी कभी उनको क्रोध भी आता था, पर वह शीघ्र समाप्त हो जाता था। जैसे कि जब लेखक देरी से पहुँचे थे, रास्ता भटक गए थे, तो उनको क्रोध आया, पर जैसे ही लेखक ने कहा कि वह रास्ता भटक गए थे तो उनका क्रोध भी समाप्त हो गया था। तो इस तरह से सुमति बहुत अच्छे इंसान थे। प्रश्न नंबर नौ, हालांकि उस वक्त मेरा भेष ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए था। उक्त कथन के अनुसार हमारे आचार व्यवहार के तरीके वेशभूषा के आधार पर तय होते हैं। आपकी समझ में ये उचित है अथवा अनुचित, विचार व्यक्त कीजिए। तो प्रश्न नंबर नौ का जो उत्तर है उसके लिए ये सच है कि लोग बहुधा आचार व्यवहार के तरीके वेशभूषा के आधार पर तय होते हैं। अच्छी वेशभूषा देखकर किसी को भी अपना लेते हैं हम, और गंदे कपड़े देखकर लोगों से दूर भागते हैं। हमारे विचार में पहनावे के अनुसार किसी के साथ व्यवहार करना सर्वथा उचित नहीं है। अनेक संत महात्मा साधारण वस्त्र पहनते हैं और उनका चरित्र उच्च होता है। प्रश्न नंबर दस, यात्रा वृत्तांत के आधार पर तिब्बत की भौगोलिक स्थिति पर का शब्द चित्र प्रस्तुत करें। वहाँ की स्थिति आपके राज्य शहर से किस प्रकार भिन्न है? तो प्रश्न नंबर दस का उत्तर देखते हैं हम लोग। तिब्बत पहाड़ी देश है। यह समुद्र तट से सोलह हजार फुट की ऊंचाई पर स्थित है। इसके स्थान ऊंचे नीचे व निर्जन है। पहाड़ों के अंतिम सिरों पर नदियों के मोड़ पर सूने बीहड़ हैं। यहाँ कई मील तक बस्तियाँ नहीं मिलती है और एक ओर हिमालय की बर्फीली चोटियाँ तथा दूसरी ओर ऊंचे ऊंचे नंगे पहाड़ हैं। हमारा प्रदेश भी मैदानी भाग में है और यहाँ आबादी भी अधिक है, सुख सुविधाओं के साधन भी बहुत अधिक है। ये है प्रश्न नंबर दस तक के जवाब। अब प्रश्न नंबर ग्यारह हम देखते हैं। किसी, आपने किसी स्थान की यात्रा अवश्य की होगी। यात्रा के दौरान हुए अनुभवों को लिखकर प्रस्तुत करें। तो यहाँ विद्यार्थी को स्वयं अपने अनुभव लिखने हैं और जहाँ की भी आपने यात्रा की उसके अनुभवों को आपको लिखना है। यात्रा वृत्तांत गद्य साहित्य की एक विधा है। आपकी इस पाठ्य पुस्तक में कौन कौन सी विधाएँ हैं? प्रस्तुत पाठ उनमें से किन मायनों में अलग है? ये प्रश्न आपको अभी नहीं करना है। ये प्रश्न जब आप कक्षा कक्ष में उपस्थित होंगे तभी आपको करवाया जाएगा। अब आएँगे भाषा अध्ययन। भाषा अध्ययन में किसी भी बात को अनेक प्रकार से कहा जा सकता है। जैसे सुबह होने से पहले हम गाँव में थे, पो फटने वाली थी कि हम गाँव में थे, तारों की छांव रहते रहते हम गाँव में पहुँच गए। एक ही बात है, हम गाँव में थे, उस बात को तीन प्रकार से कहा गया है यहाँ पर। तो एक किसी भी बात को अलग तरीके से कहा जा सकता है। तो ऐसा ही है, जान नहीं पड़ता था कि घोड़ा आगे जा रहा है या पीछे। ये एक वाक्य है, इसको और किस प्रकार से हम कह सकते हैं, ये आपको इसमें तरीके लिखने हैं। प्रश्न नंबर चौदह, ऐसे शब्द जो किसी अचल, अंचल यानी क्षेत्र विशेष में प्रयुक्त होते हैं, उन्हें आंचलिक शब्द कहा जाता है। प्रस्तुत पाठ में इसे आंचलिक शब्द ढूंढकर लिखिए। तो यहाँ आंचलिक शब्द जो अंचल विशेष को प्रदर्शित करते हैं वे आंचलिक शब्द होते हैं, जैसे कुफरी, थुंगरी, ठीक है ना। ये जो शब्द इसमें आए हैं ऐसे ही शब्दों को आपको चुनकर लिखना है। प्रश्न नंबर पंद्रह, पाठ में कागज अक्षर मैदान के आगे क्रमशः मोटे, अच्छे और विशाल शब्दों का प्रयोग हुआ है। उन शब्दों में उनकी विशेषता उभर कर आती है। पाठ में से कुछ ऐसे ही और शब्द छांटिए जो किसी की विशेषता को बता रहे हों। तो ऐसे ही शब्द आपको छांटने हैं पाठ में से, और पाठ में से छांट कर उन शब्दों को भी आपको लिखना है। अब पाठ, पाठ्योत्तर सक्रियता। यह राहुल जी की 1930 में की थी, ये यात्रा राहुल जी ने 1930 में की थी। आज के समय यदि वो तिब्बत की यात्रा की जाए तो राहुल जी की यात्रा से कैसे भिन्न होगी, ये भी आपको स्वयं लिखना है कि आज हमारे संसाधनों को कितना ज़्यादा बढ़ चुके हैं, यात्रा के, यातायात के साधन कैसे बढ़ चुके हैं, तो आज हम जब यात्रा करें तो वो किस प्रकार भिन्न होगी, ये स्वयं करना है। आप क्या आपके किसी परिचित या घुमक्कड़ी या यावरी का शौक है किसी परिचित को, उसके इस शौक से आपकी पढ़ाई काम पर कितना प्रभाव पड़ा होगा, ये भी लिखें। अगर आपको इसकी जानकारी है तो लिखिए, अन्यथा इस प्रश्न को छोड़ देवें।
अब है अपठित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। ये गद्यांश आपको स्वयं पढ़ना है और इसके पश्चात जो यहाँ पर लिखा हुआ है 2004 में जो सुनामी आई थी उससे संबंधित ये गद्यांश है। और तो इस गद्यांश को पढ़कर इसके पीछे जो प्रश्न उत्तर पढ़ना तो आपको गद्यांश को है और प्रश्नोत्तर आपको कक्षा की नोटबुक में ही लिखने हैं। तो पढ़कर आप इसके पीछे जो प्रश्नोत्तर हैं उनको ज़रूर हल करें। और इसके पश्चात मैं कुछ आपको गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न दे रही हूँ, उन प्रश्नों को भी आपको हल करना है। आपनी, आपकी जो कॉपी है उसमें ही निश्चित रूप से आपको करना है। तो गृह कार्य के जो प्रश्न हैं उनको देखिए आप। प्रश्न नंबर एक, नमसे कौन थे और उनकी चारित्रिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। पाठ में नमसे के बारे में आया है, आपको पढ़ना है और उसके बारे में लिखना है। प्रश्न नंबर दो, शेखर विहार के मंदिर में रखे बौद्ध ग्रंथों का परिचय दीजिए। शेखर विहार जो मंदिर था उसमें कौन कौन से बौद्ध ग्रंथ लिखे रखे गए हुए थे उनका परिचय आपको देना है। प्रश्न नंबर तीन, तिब्बत के निर्जन स्थानों में होने वाली हत्याओं को की सजा क्यों नहीं मिल पाती थी, उसका क्या कारण था, ये कारण भी आपको लिखना है। और प्रश्न नंबर पाँच चार, तिब्बत में कानून व्यवस्था और सुरक्षा की क्या स्थिति थी, ये भी आपको इस पाठ के आधार पर बताना है। और प्रश्न नंबर पाँच, तिब्बत में डांडे के देवता का क्या स्थान था, उसे कैसे सजाया गया था, ये भी प्रश्न आपको स्वयं करना है। तो गृह कार्य के लिए ये पांचों प्रश्न है और अब आपका पाठ पूर्ण हो गया है। इसके प्रश्नोत्तर आपको करने हैं और जो अपठित गद्यांश है उसको पढ़ना है और उसके प्रश्नोत्तर भी आपको लिखने हैं। तो आपको मैं, मुझे उम्मीद है कि आप जो मैं समय समय पर जो कार्य दे रही हूँ, पाठ पढ़ा रही हूँ, आप उसको पढ़ रहे होंगे और कार्य को भी कर रहे होंगे, क्योंकि अब जल्द ही आपके टेस्ट भी होने वाले हैं, इसलिए आप काम को समय पर पूर्ण कर लें। धन्यवाद।